मंत्री की नमामी गंगे योजना के तहत में जहां गंगा को दुसित गंदा को स्वस्थ किया जा रहा है काफी ज्यादा पैसे खर्च की जा रहे हैं और उनकी सपने को सकार करने लिए तमाम लोग जो है लगे हैं वहीं पर आज एक बहुत बड़ा कारणामा आपको दिखाने जाएंगे कि गंगा में जो है यहां के छप्रा नगर निगम का जो है पानी जो है जो गंदे पानी है उस से गंगा में ही चीज में उसको ठेका जा रहा है और उसके यानि कि उनके सपने को चूड करता हुआ यह नगर निगम की अधिकारी गन जो है इस तरह के कारनामे कर रहे हैं और जो कि आपको हम दिखलाएंगे कि किस तरह से नदी में आपके खनुआ नाले के निमान को लेकर कि असे पानी को तमाम पानी को हम गंगा शर्जु मिनदी में परवाहिद किया जा रहा है और शपन नगर निगम पुरी तरह से अधाँ सीनता यहां पर उसकी नजर dough तो यह तो नदी में पानी दूस्टा रहे हैं तो यह तो नदी में पानी दूस्टा रहे हैं जो कहा गया है किसके द्वारा कहा गया है तो नदी काड़ी है उनका नाम बताएंगे उन्होंने कहा है कि इसको पानी गंगा जी में डाल देने के लिए जब हम इस संदर्ब में नगर निगम आईप संजय उपादय से मैंने बात करने के लिए वहां उनसे मिलने पहुचा तो साफ साफ मना कर दिया होँं से कि हम इस पर कोई बात नहीं करेंगे उने मिलने से मिलना चाहा और इस तरह से उद्वासिन्टा यहां सामने नजर आ रही है कि पढदान मंत्रे जोदिस्क पढदान मंत्री हैं और उन्होंने नमामी गंगे कि तहत्म कितने बरई वहीं छप्राक नगर निगम के द्वारा उसको पुडिता से सपने को चूर करने में अपनी अहम भूम का निभारी ही है